असलाम अलेकुम, रीनास की किचन में आपका स्वागत है, आज मैं बनने जा रही हूँ गोश का सालन, इसके लिए मैंने पहले ही गोश गला कर रखा था, मैंने इसके अंदर एक प्यास डाला था, हल्दी डाली थी, नमक डाली थी, और एक टमाटर डाला था, यह अब गल अब इसके लिए, वह बताती हो, मैं क्या क्या लेती हूँ, इसके अंदर लिए, एक पैस, बारिक कट करके लिए हूँ, एक टमाटर लिए हूँ, यह थोड़ी अदरक है, यह लहसुन है, यह धनिया है, यह बड़ी सोप है, जीरा, कोतमीर और पुदीना, और इसके अंदर यूज लेते हैं और हम स्टार्टकर बनने केदेए तेल डालगे कारहू ब्लाइबीक देख्यर लेते। कि बचा हुआ हम इसके अंडल डूर कर डाल देंगे हैं कि मेस्ट नहीं करना है अब मैंने लिए आए हल्दी लाल मिर्च पाउडर ये मिर्च पाउडर है कि अब में यह कोट्स डाल दो अब कोट्से के अज़ीटे हैं जाल दीजीटे हुआ grab 13 E आप दॉआ है कि उसमीड आप को कि इतना पानी पानी चाहिए टना आप डाल सकते हों और इसे ढख करके 15-20 मिनिट तक रख दो, अब हम इसमें नमक डाल देते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, और जो मिक्सर के बरतर में जो बचा हुआ था ना, थोड़ा उसके अंदर पानी डाल कर मैं ने इसके अंदर डाल दिया, अब इसे हम आदा डख करके रख देंगे, देखो ये बन गया हमारा गोश्ट का सालन, मैं अब इसे बन करती हूँ और आपको बताती हूँ ये कैसा आपको बन है, हुआ देखो ये जोगे, जोट अन्दर लोशन के पेस्ट दाली है एक तंवाट डाला है डाला है और एक प्यास डाली कट करके इसके उपर फिर कोटमीर की भी चावल बना दिया है ये देखो मैंने चावल पे सालन डाल दिया ये बन गए हमारी रेसिपी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई तो इसके लाइक करें शेर करें रो सब्सक्राइब करें अला आफ भी मिलते हैं दुबारा दूसरे रेसिपी के साथ